आजकल web series ओटीटी का जमाना है, ऊपर से किसी शो के अंदर सस्पेंस, थ्रिल या मिस्ट्री इन तीनों में से कोई एक भी मिल जाए ना तो पूरा पैसा वसूल टाइप फीलिंग आ जाती है। Rudra ऑन hotstar, इसमें आपको ऊपर वाली तीनों चीजें मिल जाएंगी, साथ में ajay devgn का मैजिक फैक्टर जो पहली बार ओटीटी पे डेब्यू कर रहे हैं। लेकिन छह एपिसोड्स की पूरी सीरीज के लिए आपको नींद की कुर्बानी देनी चाहिए या नहीं, ये सवाल काफी लोगों के मन में होगा, नेचुरल सी बात है, तो जवाब यहाँ मिलेगा ना, टेंशन किस बात का। छोटी सी सेफ्टी वार्निंग ये कि सीरीज में काफी ज्यादा वायलेंस है, कुछ सीन्स आपको अनकंफर्टेबल कर सकते हैं, मारकाट वाले, तो सोच समझ कर देखना, दिल का ध्यान रखना पड़ता है ना। कहानी पुलिस के नाम के पीछे छुपे बैठे एक जीनियस ऑफिसर rudra की है, जिनका दिमाग चलता है बिल्कुल किसी शातिर खतरनाक क्रिमिनल की तरह। इसीलिए इनके काम करने का तरीका लोगों को कुछ खास पसंद भी नहीं है, आधे सपोर्ट में है तो आधे बिल्कुल खिलाफ। एक्चुअली असली डर इस बात का है कि rudra अक्सर चुंबक की तरह मौत को अपनी तरफ खींच लेते हैं, खुद तो बच के निकल जाते हैं, बेचारे आसपास वालों को रेस्ट इन पीस होना पड़ता है। फिर से वही मौत का तांडव शुरू हो चुका है। हर नए एपिसोड में rudra की मुलाकात एक साइको डरावने किलर से होगी। इनको इंसान समझने की गलती मत करिएगा, सबके सब राक्षस हैं जो दिन के उजाले में गायब रहते हैं और रात के अंधेरों में शिकार पे निकलते हैं। लेकिन rudra के लिए चैलेंज सिर्फ प्रोफेशनल नहीं पर्सनल भी है। दिल का मामला है दिलबर, जिस पे पड़ गई है किसी तीसरे की नजर। अब ट्विस्ट ये है कि दूसरों का शिकार करने वाले rudra खुद इस बार किसी और का शिकार बन गए हैं, मकड़ी के जाल के बीचों बीच। मैडम के मासूम चेहरे पे ना जाएं, अंदर से इनका इरादा rudra के साथ कुछ इतना भयानक डरावना करने का है जिसके सामने शैतान भी शर्मा जाए। चलो इंट्रोडक्शन हो गया, अब मुद्दे की बात। शो में कुछ स्पेशल है या दूसरे रीमेक्स की तरह सब कॉपी पेस्ट और नकल है? देखो मैं कुछ भी नहीं छुपाऊंगी, शुरुआत के दो एपिसोड्स बहुत ही ज्यादा स्लो हैं, एकदम धीमे, जो आपकी पेशेंस का टेस्ट लेंगे, लेकिन उसके बाद अगर तुम रुक गए तो बाकी चार में मौज हो जाएगी। सीधी बात ये कि rudra की पर्सनल लाइफ वाला एंगल थोड़ा बोरिंग है, जिसका क्रेडिट ईशा देओल की काफी बकवास एक्टिंग को भी जाता है, लेकिन उनको ज्यादा झेलना नहीं पड़ेगा, उनके सीन्स काफी कम हैं। हाँ, जो चोर पुलिस वाली जिंदगी है उसमें सस्पेंस और थ्रिल आपका एक्साइटमेंट बना के रखते हैं, बोर नहीं होने देंगे, दिमाग इधर उधर भागता रहेगा। हर एपिसोड में एक नया क्रिमिनल एंट्री मारेगा और मेन कहानी के बीच में चालाकी से घुसाए गए सरप्राइज मोमेंट्स आपको अचानक से शॉक कर देंगे। ये जो छोटी छोटी कहानियां हैं इनमें आपको डर मिलेगा, साथ में पागलपन भी बिल्कुल फ्री है और एंड में कैसे इनको पकड़ा जाता है वो चीज इंटरेस्टिंग है। अब है web series की याद आ सकती है आपको, शो का मेन थीम पूरी तरह उसी पे बेस्ड है, लेकिन यहाँ शो का बजट थोड़ा बड़ा है, इसलिए सेट्स और लोकेशन भी बड़े हैं। बाकी ajay devgn हमेशा की तरह बढ़िया एक्टिंग कर रहे हैं, कुछ खास स्पेशल तो नहीं है जितने की उम्मीद थी, लेकिन फालतू में बुराई करने के लिए भी कुछ नहीं है। rudra का कैरेक्टर उनके लिए बिल्कुल सूट करता है, स्मार्ट सीरियस जीनियस जो हर एपिसोड में चालाक क्रिमिनल्स को पीछे छोड़ देता है उन्हीं के गेम में। हाँ, साइड कैरेक्टर्स में एकदम चुन चुन के बढ़िया एक्टर्स को डाला गया है जो शो की नकली कहानी को असली बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन एक्स फैक्टर कोई हीरो नहीं, सारे के सारे विलन्स हैं, नेगेटिव कैरेक्टर्स आपके दिमाग से खेलते हैं, सबके सब अनकंफर्टेबल कर देंगे, आंखें बंद करने पे मजबूर हो सकते हो। तो यार मेरी तरफ से rudra को मिलेंगे पांच में से तीन स्टार्स। एक तो मेन कहानी के बीच में छोटे छोटे चोर पुलिस वाले केसेस के लिए, दूसरा, पॉजिटिव कैरेक्टर्स को आउटशाइन करने वाले गुंडे, नेगेटिव कैरेक्टर्स सारे बवाल हैं। तीसरा, सस्पेंस थ्रिल को कॉम्प्लीमेंट करने वाला म्यूजिक जो हर एपिसोड के शुरू में और एंड में आपको आगे बढ़ने को मजबूर कर देता है। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा काफी ज्यादा गड़बड़ एडिटिंग के लिए, जिसकी वजह से शुरुआत के दो तीन एपिसोड्स काफी स्लो एंड बोरिंग हो जाते हैं। दूसरा कटेगा ईशा देओल के अराउंड बुनी गई rudra की पर्सनल जिंदगी, जिसको एक्चुअली शो की मेन कहानी बनना था, वो इसकी सबसे बड़ी कमजोरी है। ज्यादा दिमाग मत लगाओ, इजी सिंपल शो है जिसको देखो, एंजॉय करो और भूल जाओ। टाइम है तो देख लेना, लेकिन मिस हो गया तो पछताओगे भी नहीं, समझे? बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.